गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज है नौ अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस और नौ अक्टूबर के दिन इतिहास में जो भी महत्वपूर्ण घटनाएं हुई थी उसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो नौ अक्टूबर अठारह सौ छिहत्तर को पहली बार टेलीफोन पर आउट वायर के जरिए दो तरफा बातचीत हुई थी। और नौ अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे को इटली के अभिनेता और लेखक डारियो फो को साहित्य का नोबेल पुरस्कार दिया गया था। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, नौ अक्टूबर उन्नीस सौ अट्ठानवे ईस्वी को पाकिस्तान की नेशनल असेंबली ने इस्लामी शरीयत कानून को देश के सर्वोच्च कानून के रूप में अनुमोदित किया था। और नौ अक्टूबर दो हज़ार पाँच को ही यूरोपीय उपग्रह क्रायोसेट का प्रक्षेपण विफल हुआ था। और नौ अक्टूबर दो हज़ार छह को ही गूगल ने यूट्यूब के अधिग्रहण की घोषणा की थी। और नौ अक्टूबर दो हज़ार छह को ही उत्तर कोरिया ने भूमिगत परमाणु परीक्षण किया था। नौ अक्टूबर दो हज़ार बारह को लड़कियों की शिक्षा के प्रचार में अहम भूमिका अदा करने वाली मलाला को स्कूल जाते वक्त तालिबान ने गोली मारी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, नौ अक्टूबर के दिन जन्मे महत्वपूर्ण व्यक्ति। तो नौ अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस को अमजद अली खां का जन्म हुआ था, जो भारत के प्रसिद्ध सरोद वादक थे। और अब हम बात करते हैं नौ अक्टूबर के महत्वपूर्ण निधन। तो नौ अक्टूबर उन्नीस सौ अट्ठासी को सैफुद्दीन किचलू का जन्म हुआ था, जो पंजाब के स्वतंत्रता संग्राम सेनानी थे। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। नौ अक्टूबर दो हज़ार छह को माननीय काशीराम जी का निधन हुआ था, जो भारत के एक प्रसिद्ध राजनेता थे। अब हम लोग इसके बाद बात करते हैं नौ अक्टूबर के महत्वपूर्ण अवसर एवं उत्सव। तो विश्व डाक दिवस नौ अक्टूबर को मनाया जाता है। भारतीय प्रादेशिक सेना दिवस नौ अक्टूबर को मनाया जाता है। पूरा वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। यदि आप इसका पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक होगा, वहां से आप क्लिक करके इस वीडियो का पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। आगे हम लोग कल फिर मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।